हेलो फ्रेंड, मैं कुमकुम सिंह, Kumkum Ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं tikki chaat की रेसिपी बता रही हूँ। इसे बच्चे बहुत पसंद करते हैं, बड़े भी बड़े चाव से खाते हैं। आप मेरी विधि से tikki chaat बना के जरूर ट्राई करें। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
चाट बनाने के लिए देखिए ये सूखा मटर मैं ली हूँ। इसको मैं रात में पानी में भिगो दी थी, रात भर फूल गया है। फूलने के बाद इसमें मैं ये कुकर में मैं उबाली हूँ। इसमें ये देखिए ये 2 लाल मिर्च डाली, ये हल्दी डाली इतना, और स्वाद अनुसार नमक और ये आदि डाल के मैं उबाल ली हूँ। ये रात में पानी में भिगोने के बाद ये फूल गया था एकदम। और उसके बाद मैं इसी कप से मैं 2 कप मटर ली थी। फूलने के बाद वो थोड़ा ज़्यादा हो गया था। उसके बाद इसी कप से मैं 2 कप पानी और ये इन सब सामान के साथ मैं इसको उबाल दी हूँ। 3 सीटी दिलाई हूँ। फूलने के बाद इसमें ज़्यादा सीटी नहीं दिलाते हैं, 3 सीटी दिला के तैयार कर ली हूँ। अब मैं इसमें चाट के लिए ये टिक्किया बना के दिखाती हूँ। ये आलू है, इसमें उबाल कर छील ली हूँ। आलू को मैं मैश ली हूँ। इसमें ये 2 प्याज कट कर ली हूँ जो डालूंगी। ये 2-3 हरी मिर्च है, आप स्वाद अनुसार डालें। ये धनिया की पत्ती है, ये मस्टर्ड ऑयल है, मैं मस्टर्ड ऑयल बनाऊंगी। और नमक है, ये नमक डालूंगी। सबसे पहले नमक डालती हूँ। ये आप इसे टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। ये प्याज है, ये थोड़ा ज़्यादा मैं छोड़ दे रही हूँ, मिर्च भी छोड़ रही हूँ। ये धनिया पत्ती है, ये मस्टर्ड ऑयल है। देखिए ये आलू का चोखा बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसका छोटा छोटा टिकिया तैयार करती हूँ। इस तरह से गोल गोल बना के टिकिया तैयार करें। देखिए इसमें हल्का हल्का मैं बेसन इस तरह से बेसन हल्का हल्का छीट दे रही हूँ, हल्का हल्का इस तरह से इसको पलट पलट के, क्योंकि काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। इसमें हल्का बेसन लग जाएगा तभी थोड़ा थोड़ा मैं इसमें मस्टर्ड ऑयल डाल दी हूँ, हल्का हल्का बेसन लपेट दी हूँ। इस तरह से चारों तरफ फैला लें।
देखिए बेसन है, थोड़ा सा मैं इसको चिपका रही हूँ अच्छे से, इससे टिकिया थोड़ा टाइट बनेगा। देखिए मेरा टिकिया पक चुका है, देखिए एक साइड से रेड रेड हो गया है और हल्का बेसन देने से थोड़ा कुरकुरा भी हो गया है। देखिए चाट के लिए मैं इसमें 2 टिकिया जो मैं बनाई थी उसको ली हूँ। अब इसमें मटर जो उबाली थी उसको, वो मटर इतना पतला रखिएगा, देखिए इतना पतला, इसको मैं इसके ऊपर से डाल रही हूँ। अभी थोड़ा सा ये प्याज कटा हुआ है, इसको डालूंगी। ये थोड़ी हरी मिर्च है, आप जितना तीखा खाते उतना डालेंगे। ये धनिया की पत्ती है। ये मैं गुपचुप जो मार्केट में सूखा हुआ मिलता है मैं उसे तल ली हूँ, या अगर आपको ये सूखा हुआ ना मिले तो आप इस तरह का भी मिलता है उसको यूज कीजिएगा। इसको मैं इसे 2-3 को इस तरह से दबा दबा के फोड़ दें। ये काला नमक है, थोड़ा काला नमक से टेस्ट अच्छा आता है, इसमें काला नमक तो इस्तेमाल करें, आप भी करेंगे। ये गुड़ और इमली की चटनी है, उसे मैं डाल रही हूँ। मैं 3 चम्मच डाली हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। ये मार्केट में मिलता है सेव, इस तरह का पैकेट में आता है, मैं उसको इस्तेमाल कर रही हूँ। आप देखिए इस तरह का लीजिएगा। तैयार हो गया खाने के लिए। आप इसे परोसिए, इस तरह से खाइए और मज़े लीजिए।